कि नमस्कार दूस्तों 11 सब का फिर से बहुत-बहुत सवागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर अगर आपको भुकस लेना है तो भुकस का लिंग जो है नीचे डिस्क्रिशन बॉक्स-काल दिया गया है तो आप लोग पिर रिंगी आपको हींदी का यह चार्ख कश्चिक हृतार कि चोटkes चैनल आपको लेसकते हैं ने यहाँ हैं और आपके बुच चातर लने का प्रयास किजीगा, बहुत ही आसान सा कॉश्शन है, पुछा के नेमलेकित में से कौन सा अव्य वही, मैंने आपको पहले बता रखा वही, अव्य क्या होता है, अव्य मतलब आविकारी, जिसमें कोई विकार उत्पन ना हो, लिंग में वचन में, ठीक है, कारक में, उसमें समुच्च बोधक अव्य ही होता है, तथा हो गया, यह मोगया, और हो गया, तो यह आपको क्या हो जाएगा, अव्य हो जाएगा, तो जितने वने आपर जबाद दिया, आप सरम पर C वाला, वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगी, लियर है, चैलिए, अगला क कोशन देखिए, तथ्सम तद्भो से कोशन है, बहुत इंपॉर्ण कोशन है, तीन कोशन मानके चलो तथ्सम तद्भो से आपके पेपर में फिक्स है, आता ही आता है, निम्लेकित तद्भो सब्दे छाटने आप सभीको, गाओं, अमृत, उच्छ औरेकत्र, तवाई यहां गाओं सब्दा आपका क्या है, तद्भो है, क्योंकि इसका तद्भो होता है, वो ग्राम होता है, ठीक है, अमृत की बात करते हैं, तो अमृत का एक तद्भो होता है, वो आपका अमिय होता है, क्यों तब इसका तद्भो होता है, इसी तरह उच्छ का जो तद्भो होता है, जब करते हैं और बात करते हैं एकत्र का जो तद्व होता है यहाँ पर दूसरों याद रखीए गा इसका सही तरह पका क्या हो जाएगा ओप्स नुमबर ए वाला हो जायएगा जित्रों ने ए जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगे कामता प्रसाद गुरु को हिंदी की पाड़नी कहा जाता है अब कई बार आपके दिवाग में चलता है कामता प्रसाद गुरु यहाँ पर देखो यह कोश्चन थोड़ा सा अलग है यहीं लोग गलत कर देते हैं तो कामता प्रसाद गुरु को हिंदी की पाड़नी कहते हैं तो यहाँ पर पाड़नी जो है किस प्रकार की संग्या है अब दो को पाड़नी आपर एक संग्या मतलब एक अही प्रकार के वस्तों को बहुत कई अलग-अलग लोगों को दिया जा रहा है किसा उतास बाज़ पही जो भी बोल दिया गया हिंदी की पाड़नी कि यहीं को दिया जाए कि यूंद गांथी जी की सच्छा है तो वह थीं के अपका एक बुढ़ापा सब्द भावचक संग्या है सब्धी को पता है संग्या का भी विसेस्द्ण नहीं होता है, संग्या हमेसा क्या होता है विशेषी होता है ये अपने दिमाग में रखिएगा ठीक है समझ की बात करते हैं अगर समझदार होता तो आपका क्या होता है विशेषर हो जाता है लेकिन सांत की बात करते हैं सांत सब्द आपका विशेषर है अब सांत सब्द से किसी भी संगया की विशेषर होता है अगला question देखिया आपसे कह रहा है कि नेमलिखित वाक्यों में इसे पूर्ड वर्तमान काल को इस परष्ट की जब है पूर्ड वर्तमान काल यानि कि काम complete रूप से पूरा हो चुका है अब हमारे पढ़ने का समय हो गया है तो यहाँ पर देखिए काम complete हो चुका भई यहाँ पूर्ड वर्तमान काल होता है इस प्रष्ट का जवाब आपका क्या हो जाएगा जवाब आना सुरू हो गया है तो आविकारी मतलब कौन सा जैसे मैंने क्या था विकारी मतलब होता है जिनमें कोई विकार आ जाए और आविकारी नहीं पूछा गया यानि कि कौन सा विकारी है तो हाथी सब्द की बात करते हैं तो आविकारी नहीं है क्योंकि हाथी सब्द में विकार हो सकते है यसे हाथी को link recording बदलो के हाथी नहीं हो जाएगा कारक के हिसाफ से अगर करते हाथी का हाथी के का और की में देखे अंतर आ गया यानि कि इसमें विकार हो जाएगा या इसलिए आपका ये आविकारी नहीं विकारी सब्द है तो option number A साथ हो यहाँ पर जो correct हो जाएगा ठीक है वाच्य के कितने भेद होते हैं वाच्य के भेद कितने होते हैं अगर हम इंग्लिस में पढ़ेंगे वाच्य तब तो आपके दो ही होते हैं एक्टिव और पैसी वाइस अब में पर रखक है लेकिन हिंदी में जो आपके तीन वाच्य होते हैं कौन कौन से तीन वाच पुरुस की वहती है जाए जैंगा, एकला कोईशन ही च्छत्रिये सब्द का इसी लिंगा पता है यह क्या हो जाए भई, जो इसी लिंग का होता है, छेत्राडी, नहीं भई, छत्रियाडी ऐसा कोई वर्डी नहीं होता है, बच्छा आपका अपस्ट नमबर C, कुछ चीजी त कि बढ़िश की विषिस्ता उताई जा रही है कर्म धारे समास होता है यह उत्रसर आपका कर्मधारे समास मोशकों हो जाएगा अगला कॉशन दिखेगा रहा है नенमिकित में से कौन सा सब्द ऊसका परयाव बाची नहीं है भाई तुसार शेफाली सबनम रसाल चलिए फटाफट जवाब जो देती हो चलेंगे वह तुसार और शेफाली सबनम और रशाल तो आपसे जो गता है रसाल का मतलब क्या होता है कि अब आपको पढ़ाएगे रसाल का मतलब होता है आम होता है, तो रसाल जो सब्द दिया गया है, यह आपका आम का प्रेवाची है, ना कि ओस का, तो यह चीज़ देखे, आपसर नमबर जो इसका D है, करेक्ट होगा, जो कि ओस मतलब तुसार, हिम, शेफाली, पाला, पाला पढ़ता ना भी ठंडी पढ़ रही है, तो भाई, पढ़ते हैं, तो आपसर नमबर D यहाँ पर जो करेक्ट होगा, ठीक है, आम के प्रेवाची आमर होते हैं, ठीक है, इसके लाबा अमरित फल भी बोला जाता है, कई वर आपके एक्जाम में आया है, अमरित फल, अमरित फल जो आम को ही बोलते है, अगला कोश्य है, पूर्डिमा का विलोम आपने भी देखा होगा भई, अमावस्या, पूर्डिमा को बिलकुल पूरा चान दिखाई पड़ता है, अमावस्या को एकदम काला चान दिखाई नहीं पड़ता है, तो इसका विलोम क्या होता है, आपका अमावस्या होता है, जबकि आपर देखें पिभावरी दिया गया है, पिभावरी मतलब रात होता है, निसीथ मतलब रात होता है, काली मतलब इन तीनों का मतलब क्या होता है, रात होता है, ठीक है यह चीज़ याद रखिएगा, तो यहापर आपसन नमबर C पर टिक करेंगे, और आगे कि तरफ हम लोग बढ़ेंगे, क प्रतिहत बोलते पॉइंट याद रखेगा अगला कोईशन है अनिल और अनल का सही अर्थ देने वाला सब द्यूग में आप पर बोलते हैं लोगे प्रतिहत चलेंगे अनिल जो निल है इसका बतलता हुआ हवा और अनल मतलब होता है आग तो वायू और अगनी के इस option में भाई option में देखे फर्स्ट में हैं वायू और अगनी तो यहाँ पर option number जो इसका first दिया गया साथ यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question देखे कर रहा है वैज्यानिक सब्द में कौन सा प्रत्य हो जाएगा वैज्यानिक सब्द के बिल्क बिल्क बोलकर इसको वैज्यानिक बोलने है ठीक है इसी तरह इतिहासिक जो होता है वह इतिहास प्लस इतिहास में एक लग्क्य बनता है इतिहासिक हो जाता है तो आपसन नम्बर जो इसका बी दिया गया साथ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ठीक है अगला question देखे आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया अभ्यागत सब्द में कौन सा उपसर्ग है मैंने जिसे आपको पिछलोगे question बता है प्रत्य प्रत्य आखरी में लगता है इसी प्रकार आपका जो उपसर्ग होता है वह आपका पहले लगता है तो अभ्यागत में अभी प्लस आगत होत टो यह 10-13 करना थिक है तीन तेला करना खुब कमाना ठीक से गिंतीदा करणा भिखेर लेक्र कर दे या विस्राम करना तो तीन ऋबतर तीन ना कर रहा भया यानि कि क्या होगा है आपस तारभ जेवाब जो देदी चलाएंगी मैश्सible क्या तरह को जाएगा तितर वितर कर देना यानि कि बिखेर कर रख देना एक्ट्जल भाई नंबर सी सात्ते हो जाएगा चलिए भई अगला कुश्शन देखे आप से आपर क्या पूछा क्या है ध्यान से देखे को और सब लोग बताते हो चलिएगा कि निम्लिकित वाक्यों में से कौन सा सरल वाक्य का उधार होई सरल वाक्य का उधार पते ही कौन सा हो जाएगा सूरज उगा सरल वाकिह में पहले बात तो यह समुच्छे़ बूधक्सब्द नहीं आता है तो यह आपका समयक्त वाकिह होगा है सोड़ी-उदे होते ही अंध्हेरा समाप्त हो गया एक एक वाकी का सर्मन दूसरे वाकी से होता है वहाँ पर मिस्त होता है ठीक है बीमारी के कारडाम नहीं आएगा देखो के कारडाम नहीं आएगा ये भी आपका मिस्तर वाक्य हो गया और अच्छा कौन सर्वाक्य हो जब संकट आया तब घवरार नहीं है यहाँ पर चारो ऑप्सन जो यह देखिए सर्वाक कोई नहीं लेगा बीमारी के कारडाम नहीं कि यहाँ पर एक ही जो है आपका करता है करता की अगर हम बात कर्ते हैं तो या हन से होगा और जब कि यहाँ पर भिमारी के कारडाम नहीं आएगा तो ये आपका स्टाएगा अगला कूरैशन देखिए पूछा गया कि छेटा आzubाईक इक कौन सा हो운 यह जितने लुख क्या गोलते है बिसम्यादी बोदक है यह इंगलिस वालोपुढ़ विराम है इन्दी वालोप को पेहां है आज जो नहीं कही इंहें चीन ऑगश्वान की कथा रही क्या कहूं आज जो नहीं कही है इन पंक्ति यहां प्रफ्व tua नहीं कहीं इन पंक्तियों में कौन सा रस हो जाएगा तो भाईया साफ साफ देखें पढ़ने से क्लियर हो रहा है यहां पर करूरस का वेद है तो इतने लोग उने करूरस जवाब दिया और यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगी अगला कोशन दिखें आपसे कह रहा है कि लाल पान की बेगम इस कहानी की रिश्नाकार पतके कौन है लाल पान की बेगम बहुत इंपरक्त कोशन है और उसकानी की रष्नाकार है यह झार जी जी करशनाकार है फड़िस्वनात्रेडू तो आपसे नमबर 20 यहां पर जो एक रेक्ट हो जाएगा क्लियर है चलिए अगला कोशन है चंद्रगुप्त नाटक की रिजिता बताई कौन है यह कोशन में आपको कई बढ़ा चुका हो गई चंद्रगुप्त नाटक की जो चाहित अगला कोशन है वीर रस का इस्थाईवा होता है यह क्या होता है वीर रस देखो क्रोद रस तो आपका होता है रोदर के लिए और क्या होता है भै आपका भैयानक रस का होता है ठीक है भैयानक रस का आपका भै होता है सरजी इसके लिए अगर हम बात करते हैं विसमे विसमे और उस introductions में वीरस का recipients होता है ठीक है विसमे जुसमें अद्भू द्रस का हुज़ता है यह आद रागर करते सा कि वीरस में देखे उसनомणी गहले और यह जाएगे यह प्रशन वाचक चिन यह विसमे आद छिन यह पूर finely ाट किए लेकिन D option की बात करते हैं तो यह आपका दूस्त तो अल्पविराम हो जाएगा एक और question देखिए आपका यहापर कहरा है Hindi कौन सी भासा का सब्द है Hindi कौन सी भासा का सब्द है सब लोग बताते हो चलेंगे Sanskrit, Urdu, Prakirt और Farsi Hindi जो सब्द है वो इरान से आया हुआ है इरानियों ने दिया है भाई Hindi सब्द का प्रियोग सब्से पहले इरानियों ने किया था इस दर्शे जो इसको हम लोग बेसिकली Farsi मानते हैं ठीक है इरान, Farsi तो यहापर जितने लोग जवाब दिया है पंजाबी भासा का जो जन्म है किस अप भ्रहंस से हुआ है तो इस पंजाबी भासा की अगर हम बात करते है पैसाची, सौरसेनी सौरसेनी से तो अपनी हिंदी भासा का हुआ है सौरसेनी से तो अपनी हिंदी भासा का हुआ है पश्मी हिंदी का हुआ है लेकिन हम बात करते हैं पैसाची से पैसाची से आपका पंज़वासा का जो जन्म है, कह सकते हैं, एक जी जाद रुखे, अर्दमाग्दी से अपनी पूर्वी हिंदी है, ब्राचर से जो सिन्धी भासा का जो जन्म हुआ है, ठीक है, तो उप्स नमबर जो इसका ए दिया गया यहां पर यह करेक्ट हो जाएगा बढ़ते हैं अगले प्रश्च के तरफ कि वह यहां पर जवाब देते हो चलेंगे उसी के आगे बढ़ने हैं हम लोग महा भोज उपन्यास की लेखी का कौन है तो कल आपने अगर जोईन किया होगा यहां पर यहां पर तो आपको यह 140 तो आ यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगले कोशन की ओर बढ़ते हैं तो अगला कोशन देखिए आपके सामने यह रहा कि इनमें से सूर्दाश जी की रचना कौन सी है आपको बताना है इनमें से सूर्दाश जी की रचना कौन सी है तो भई सूर सागर साहित्य लहरी उ सूरावली यह सारी की सारी सूरदार जी की रचनाइं हैं यहां पर पूछना चाहे था कौन सी नहीं है तो याद रिखे कौन सी नहीं है बताइए तो याद रिखे दोस्तों उद्धो सत्तक यहां पर जो आपका अपस नंबर भी हो यहां पर करेक्ट हो जाएगा भी यहां पर रखेंगे दोस्तों यहाँ पर प्रित्वी राज रास्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है चलिए बढ़ते हैं अगले कोशन की और तो अगला कोशन देखिए आपके सामने यह रहा कि वैसाली की नगर वधू यह किसका उपन्यास है कोशन नमर 144 फटाफर जवाब है क्या हो जाएगा चार और चतुरत सें सास्त्री बहुत ही इंपॉर्टन्ट याद रख्ये दोस्तों ऑचार चतुरत संस्त्री तो यहाँप्र और यह ऐसा topic होता है कि काफी लोग को answer जो है नहीं पता होता है तो बस आपको क्या करना है यहीं पर question को पूरा देखते हुचलना answer नहीं देपार है कोई बात नहीं बस आप देखते हुचलिए और याद करते हुचलिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है आपको इसके बाद PDF मिल question बताया था तो option जो इसका B है वह यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा clear है चलिए आते हैं अगले question पर तो देखे क्या कह रहा है जूठा सच यह किसका उपन्यास है जूठा सच यह किसका उपन्यास है बहुत ही important question most repeater question इसको मान सकते हो बताए जूठा सच जो है यह किसका उ इन में से कौन सी रशना केसो जी की है बताए इन में से कौन सी रशना केसो की रशना नहीं किस की रशना आपको कभी परियो का वी निरड़्डर मेंasmet निरले में बताए वह को और यहाँ रखें दिट कहए कई बारा कर बारे निόघ्र करें dow यह बीशल देव रासो की रचैता का क्या नाम है बीशल देव रासो बताइए बीशल देव रासो प्रिश्वी चंदर बर्दाई तो नहीं होंगे यहाँ पर आप इस सभी को जवाब दे रहे हैं यहाँ पर क्या हो जाएक एंसर बीशल देव रासो की बात हो रहा है तो याद से कौन सी रशना तुलसीजी की नहीं है तुलसीदास जी की रशना कौन सी नहीं है बरवय रामार मैयर पत्रिका रांचंद्रिका यह दो हावाली इन कामाईनी रामायना और कुरुखषेत्र या सगेट तो कुरुखषेत्र है नहीं या तो कामाईनी में होगा या तो साकित में होगा फड़ा वर सभी लोग जवाद देते हुए चलेंगे आपर जैसंकर प्रसाजी है बिल्कुल सही बात है यहाँ पर याद रखेगा कामाईनी बिल्कुल सही बात है यहाँ पर कामाईनी करेक्ट होगा साकित नहीं करे सब्सक्राइब यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोईशन देखो क्या कह रहा है क्योंकि आपको पता धेर सारी कोईशन्स है आंचलिक रशनाई किस से संबंदित होती है फड़िस्वर नास रेडू मैंने आपको कई वर रता रखा है आंचलिक रशनाई होती है वो किस से संबंदित होती है फड़ा फट़ जवाब देते हो चलेंगे सर याद रखे किसे दूस्तो छेत्र विसेश से संबंदित होती है तो यहां पर आप्सन नमबर जो इसका सी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलियर है चलियर आते हैं कोईशन नमबर 133 कि तरफ तो देखे क्या कह रहा है कलम का सिपाही यह क्या है बताइए सर कलम का सिपाही क्या है आत्म कथा है संसमरण है रेखा चित रहे या जीवनी है तो याद रखे दोस्तों कलम का सिपाही की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यह एक आत्म कथा है क्या दोस्तों आपकी एक आत्म कथा है, तो option number जो इसका A है, वो यहाँ पर बिल्कुल clear हो जाएगा, option number A, कलम के सिपाही का है, आपका एक आत्म कथा है, अगला question देखो क्या कह रहा है, गोदान, ये तो सब को पता होगा सर, गोदान किसकी कृति है, बताए सर, गोदान जो किसकी कृति है, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो नहीं कही, प्रस्तु पंक्तियों के रचेता का नाम बताना है, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो नहीं कही, बहुत ही अच्छा question है, तो याद रखिए, यह जो correct answer है, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब आ यहां पर प्रवीन जी का तो यहां पर स्थूर्य कांत रिपाथी निराला जो जाएगा division जो इसका डी है वह यहां पर बिल्कुल कैठ है महाधोर्मा जी नी हो यहां पर सूर्य कांत रिपाथी निराला जी हो जाएंगे clear है चलिये आते हैं अगले question और तो देखिए क्या हो जाएगा समझ में आ गया ना आते हैं एक लेक्व को और देखिये क्या गहां थैसा की नामोवार सिंग जी हैं तो option number जो इसका A है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा आते हैं दोस्तों अगले question की और तो अगला question 158 number देखिए क्या कह रहा है कि भीया हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम बताना है बहुत important most important डिक कर लीजेगा इसको हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम बताईए आप सभी लोग क्या हो जाएगा 158 सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सब यहाँ पर याद रखिएगा हिंदी की पहली कहानी लेखिका है वो बंग महिला है याद रखिएगा क्या हो जाएगा दोस्तों बंग महिला तो जिसको भी नहीं आता है उसको नोट करती हुए चलेगा यह question आपको मैंने बोल तो अंजो दीदी के रशनाकार बताइए कौन है 169 तो याद रखिए दोस्तों अंजो दीदी के अगरम बात करते हैं तो इसके रशनाकार उपेंद्रनात अस्क जी है तो आपसर नम्र जो इसका सी है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कल वाले 140 आज वाले 140 दूसो 236 है तो दोनों 266 कोशन मिला करके आपके इसके बाहर आपका रशना रशनाकार से आना ही आने वाला नहीं है एक से दो कोशन तो आपके फिक्स हो जाएंगे क्लियर है अगला कोशन देखो क्या गह रहा है कि अर्द नारी स्वरी नामक उपन्यास करेशेता कौन है सभी दोस्तों विष्णू प्रभाकर जी इसके रचाहिता है तो आपसर नमबर जो इसका सी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है आते हैं अगले कोशन पर देखे क्या कह रहा है बिहारी रतनाकार करेशेता कौन है कोशन नमबर आपका यहां पर कौन सा है सर 161 है फटाफर जवाब देखे सर बिहारी रतनाकार के रचेता कौन है 161 जवाब देखे यहां पर आना शुरू हो गया तो ए नहीं होगा सर यहां पर रतनाकार हो जाएगा रतनाकार याद रखेगा इसके रतनाकारी है तो आपसर नमबर जो इसका सी है वो यहां पर बिल्क चुका हूँ है तार्सब्तक के संपादक बताइए कौन है 162 फढ़ा फट सभी लोग जवाब देते चलेंगे सर्टाइव सब्तक के संपादक कौन हो जाएंगे चलिए तो दो याद रखिएगा तार सब्तक के अगर हम बात करते हैं तो तो देखे क्या कह रहा है कि 84 वैश्रोवन की वारता इसके लेखा कौन है फड़ा-फड़ बताइए सर अमिताब बच्चन जी के पिता सिरी हरिवन सराय बच्चन जी मदू साला के रचयता है मदू साला ऑफशन जो इसका भी है वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कौशन देखो क्या कह रहा है ध्यान से देखेगा इनमें से मोहन राकेश की कृति कौन सी है मोहन चैंब करते हैं तो यहां पर देखा है तो लहरों के राज ही मोहन राकेश की करेटी है तो लहरों करेक्ट हो जायगा कि इल्मेंटा कोमें rice? पुरुसकार मिला है इनमें से हिंदी किस साहितिकार को ग्यान पीट पुरुसकार मिला है प्रेम चंद्र निराला सुमित्र नंदन पंत या मिला हुआ है तो option number जो इसका D है वो यहां पर बिल्कुल correct हो जाएगा समझ में आगे दूस्तों चलिए आते हैं अगले question पर तो देखे क्या कह रहा है है नील देवी नाटक के रचेता का नाम बताइए नील देवी एक नाटक है इसके रचेता कौन है question number 167 फटाफ़ सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर बताइए सर 167 का करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा नाटक है ना तो ज्यादध नाटक जो है भारति इंदु हरीषचंदर जी के होते हैं तो यहां पर जो इसका एक रिखे रहा है राम की सकती पूजा किसकी क्रिती है राम की सक्ति पूजा यह बताये किसकी क्रिती है आपकी सारे चार उप्सोन दिये गए है और राम विला सर्मा पंत निराला यह प्रसाथ बताये इसका Vienna correct श्र्वा आपका क्या हो जायेगा चलिह याद रखे हो दोस्तों जो राम की सक्ति पूजा है किसी कांगा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कैसे क्या है और या बुंदेले हर बोलो के मुह हमने सुनी खानी खूललणी मर्दानी ठावां यस्वादि अब चर्ट 60 और इस सब पता होगा यह किस दानी कोब आखें लिए उत хоч तो जासा आ लिटानी थी तो सुविद्रा कुमारी चोहान तो आपने बच्पन में साथ पढ़ा भी होगा इनके बारे में तो ऑप्सन जो इसका सी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोईशन देखिए क्या कह रहा है कि भाईया अंधा यूग यह किसकी कृती है जो इसका D है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इसी के बाद कोईशन नमबर 171 देखिए कह रहा है मुझे तोड लेना वनमाली उस पत में देना तुम फेक मात्र भूमी पर सीष चढ़ाने जिस पत पर जावे बीर अनेक यह पंक्तियों के रिच्पन में पढ़ में रहा होगा साइथ क्लास नाइन त्या त्यां यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे आगला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या कह रहा है रक्षा बंधन नाटक करिशेता कौन है चारा अप्सन दिये गए हैं आपर सभी जवाब देते हो चलेंगे रक्षा बंधन के अगर हम बात करते हैं तो हरी कृष्ण प्रेमी क्या हो जाया है की हिमाले के आगन में उसे प्रतम की लोग को दे उपहार उसा ने हंस अभिवादन किया और पहनाया हीरे का हार सबसे पहले अतनी आपने किस ने लिखे थी आप सभी को कॉमेंट करके बताना है बहुत इंपोर्टन्ट है इससरा कोईशन आपके बहुत आते हैं जाब सबसे पहले अपनी वाला पहला वाला जब आता है तो वह बहुत पुझायता है तो याद रखें दोस्थों स्याम सुंदरदास यहाँ पर गॉंपर और करेक्ट हो जाएगा सबसे पहले अपनी आदम कत के प्रसिद लेखत बताइए कौन नहीं है 175 फड़ा फड़ा सभी जवाब देते चलेंगे बहुत ही अच्छा कोशन है तो याद रखे दोस्तों अगर हम बात करते हिंदी में जासूसी पन्यासों के बारे में तो सबसे ज्यादा जो प्रसिद रहे हैं वो गोपाल राम गहमरी यह रहे हैं कौन है दोस्तों गोपाल नाम गहमरी जी तो ऑप्सन नमबर जो इसका भी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है चैली आते हैं अगले कोशन पर तो देखिए अगला कोशन क्या कह रहा है कि भाईया ठेट हिंदी के ठाठ इसके लेखा कौन ह बताइए ठेट हिंदी के ठाठ इसके लेखा कौन है 176 सवी लोग जवाब देते चलेंगे सर बहुत ही इंपोर्टन है तो जवाब देखिए आपर आना शुरू हो गया है तो याद रखेगा आयोध्या सिंग उपाध्याय हरियोज जी है तो ऑप्सन नमबर जो इसका सी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अयोध्या सिंग उपाध्याजी ठेट हिंडी के ठाट के लेखक हैं कई बार रिपीटेड कोशन है मोश्ट रिपीटेड कोशन आप इसको मान सकते हो आगला कोशन को क्या कह रहा है वह या कि भूथ नात के रचाइता जी है कोने दुस्तों देवकी नंदन खत्री जी है तो ऑफसर नमबर जो इसका भी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ में आगया सर चलिए आते हैं अगले कोशन की और तो देखें अगला कोशन क्या कह रहा है बहिए इन में से कौन सी रचना जाइसी जी बताजिये इन मेंसे कों सी रचना आपकी जाइसी जी है मलिक मुहम्मद जाइसी जी की रचना कौन सी है तो पदमावती समय को क्या कह रहा हैं बताइए इन में से कौन सा नाटक भारते इंदु हरिश्वंदीजी का नहीं है भारत दुर्दसा स्वर्ड विहार अंधेर नगरी या चंद्रावली नाटक पताइए जब आप देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है तो याद रखेगा यहाँ पर भारत दुर्दसा अधेर नगरी के लिए तो फेमस ही है चंद्रावली नाटक भी नहीं का है लेकिन हम बात करते हैं स्वर्ड विहार के बारे में तो बहुत बार पूछा गया है अनुपरा सलंकार होता है बट आपको उताना है इन पंक्तियों के रचैता कौन है बताए सर बिल्कुल सही बात सर इन पंक्तियों के रचैता की बात करते हैं तो भारतें दुहरिष्चेंद्र जी है तरिन तनुजातर तमाल तरुबर बहुच्छाए तो उसका ए है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आगला कोशन देखते हैं क्या कह रहा है धिहां से देखिएगा कि भाईया मरिग नयनी उपन्यास की रचनाकार कौन है बताए सभी लोग मरिग नयनी उपन्यास की जो रचनाकार है वो कौन है 181 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर तो याद रखिए दोस्तों 182 का जो करेक्ट एंसर आपका हो जाएगा ऑप्सन नमबर डी ब्रिंदा वन लाल वर्माजी ब्रिंदा वन लाल वर्माजी है क्लियर है चलिए आते हैं 182 पर तो देखी क्या कह रहा है निम लिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेम चंद्र द्वारा लिखित नहीं है देखी कायकल्प है रंग भूमी है जैपराजे है और प्रेमासे है तो यहाँ पर आपको भी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है आते हैं अगले कोशन पर तो देखे क्या कह रहा है क्या भूलू क्या याद करूं यह जो है किसकी आत्मकता है क्या भूलू क्या याद करूं चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना सुरू हो गया है और काफ वही मनुस्य है जो मनुस्य के लिए मरे इसके रचयता कौन है वही मनुस्य है जो मनुस्य के लिए मरे यह जो पंक्तिया है इसके रचयता कौन है 184 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर तो याद रखेगा है वही मनुस्य है जो मनुस्य के लिए मरे इसके रचयता की बा नाम बताना आप सभी को 185 पड़ा पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर एक सो पचासी का जो करेक्ट एंसर आपका क्या हो जाएगा तो याद रखेंगे दोस्तों एक सो पचासी के अगरम बात करते हैं तो हिंदी साहेती के जो प्रियोग वाध है इनके जयता कौन है तो बिल्कुल सभी जवाब आ रहा है सर इंसा अल्ला खान कई बार आप से कोशन पूशा जा जुका है इंसा अल्ला खान तो ऑप्सन जो इसका डी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ में आगया सर आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन बैब समय आप से हाँ आपर क्या कहे रहा है कि भारत भारती काव्य की रचनाकार को ने एक सह शुआ सी सभी लोग जवाब देते हो चलेंगेNow भारत भारत समय रचनाकार कोने डोन अच्वाज जर्म भारती जी नहीं कल यह मैंने कुटाया था मैंस्थी शर्गुप्तजी की रचना है तो आप लों एसे कोमेंट करेंगे तो अगला कोशन देखो क्या कह रहा है कि अनाम्दाश का पो था कल भी एक कोशन कर वाया था अनाम्दास का पोथा उपर नियास के प्रकार का ग्रंत है बताई जो है वो किस प्रकार का ग्रंत है सभी को जवाब देते वे चलना है सर बहुत ही अच्छा कोईशन है कामाईडी 189 फड़ा फर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे तो याद रखिए दोस्तों कामाईणी के अगरम बात करते हैं तो कामाईणी एक महा कावी है क्या है दोस्तों आपका महा कावी है तो ऑफ्सन जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कामा उनर नवा सेवा सदन तो आपको पता इनका नहीं है परक है एक दा नयमी शारन्य है इन दोनों में से कोई एक करेक्ट एंसर होगा फड़ा पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सार तो याद रखिए का जैने इन रहापर जो परक है याद रखिए जो परक है दोस् यहां पर एक रान धाय चीज़े होती है तो यहां पर आप्सन जीचे है और अलग अलग चीज़ों कर दोदी हैं करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखो क्या कह रहा है कुट्टज की रचाइता कौन है बताइए सर कुट्टज की रचाइता कौन है 192 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर कुट्टज की रचाइता कौन है बताइए कभी कालीदाश जी की जो अभियान साकुंतलम है इसका हिंदी अनुवाद किस ने किया था 193 बहुत इंपॉर्डन कोर्शन है 193 सभी लोग जवाब देते वह चलेंगे तो याद रखेंगे जवाब देते हैं चलेंगे सर 194 बताइए सर इसका क्रेक्ट अंतर क्या हो जाएगा जहड़ना कि अगर हम बात करते हैं तो इस कावे संक्रा क्रेशा कौन है जैसंकर प्रसाद जी है तो जो इसका सी जवाब आ रहा है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का अगला कोशन क्या कहरा है कि परहितसरस धर्म नहीं भाईर पर पीड़ा सम नहीं अधिमाई यह जो पंक्टियां ढहें किसकी है रहेश चंदनविस व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग इन पंक्तिव ते चेता कौन शुनाविस व्यापत नहीं लिपटे रहत भुघंजhand रहीम नहीं तो आप्सण दियां वहाँ पर ठोड़ाएगा ठोड़ा सा सब्सक्राइब अगला कोशन देखो क्या कह रहा है म्रिगावती के लेखक कौन है बताइए म्रिगावती के लेखक कौन है 197 सभी को जवाब देते हुए चलना सर म्रिगावती के लेखक कौन है तो याद रखे दोस्तों अगर म्रिगावती की बात करते हैं मंजन है जायसी है कुत्बुन है और नूर मुहम्मद है तो इन सम्में दोस्तों आपका जो कुत्बुन है यह मिल्गावती के लेखाक है ना कि जायसी जी कुत्बुन ऑप्शन जो इसका भी है वो यहां पर करेक्ट हो जाएगा समझ में आ गया सर चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अंगले कोशन की ओर तो देखी क्या कह रहा है बंग महिला अभी एक बंग महिला आपको मिला था बंग महिला कहीं पर तो बताना है आपको जी हां बंग महिला का असली नाम क्या था बताएं सर कोशन नम्बर 198 फटाफर जवा वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो राजे नबाला घोस हो गया बढ़ते हैं अगले कोशन की ओर तो देखी क्या गह रहा है आलोक पर्व निवंद की रचनाकार कौन है बताईये सर आलोक पर्व इस निवंद की रचनाकार कौन है फटा-फटा जवाब देती ह चलेंगे सर 190 तो याद रखें दोस्तो आलोग पर्व की बात करते हैं तो इसके रशनाकार जो है आपके हजारी प्रसाद डिवेदिजी हो जाएंगे कौन दोस्तो आपके हजारी प्रसाद डिवेदिजी हैं option number जो इसका B है वो यहाँ पर बिलकुल correct हो जाएगा चलो आते हैं अगले question पर तो देखिए क्या कह रहा है कि मधु मालती की रचना किसने की है मधु मालती बताइए सर मधु मालती की रचना जो है किसने की है question number 200 है सभी को जवाब देते हैं चलना तो यहाँ पर याद question पर तो देखिए क्या कह रहा है कि यह पाउम चरियो किसकी रचना है question number 201 बहुत यह अच्छा कोश्य देखो 201 पर हम लोग आ चुके यानि कि आधा रास्ता ताय कर चुके हैं सतर पहत्तर question और बच्छे हुए छेतर question और बच्छे हुए सबको पता हुए सर कई बारी मैं आपको बता चुका हूं सर इसका जो correct answer है आपका क्या हो जाएगा ब्राम ब्रिच बेनी पुरी तो जितने लोग जवाब देरें डी वो लोग यहाँ पर correct हो जाएगे राम ब्रिच बेनी पुरी clear दोस्तो तो option जो इसका डी है वो यहाँ प मती राम तो याद रखें दोस्तों सुजान विनोध की बात करते हैं तो इसके रचनाकार कौने दोस्तों देव जी हैं मती राम नहीं यहाँ पर देव जी है आफसन जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा clear है चलिए आते हैं अगले question पर देखें क्या कह रह है तो option जो इसका बी है याद रखेगा PDF इसका डाउनलोड कीजिएगा after class जब class end हो जाए तो PDF जो डाउनलोड कीजिएगा जैसे at least आप लोग इसकी तैयारी जो है एक बार रिपीट रिपीट मोड में कर सकें अगला question देखो क्या कह रहा है विज्यान गीता कि रचना किसने की है 205 फटाफर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर चलिए 205 के जवाद विज्यान गीता बहुत ही इंपोर्टन्ट है तो याद रखें दोस्तों विज्यान गीता की बात करते हैं तो इसकी रचना के सवदाश जी ने की है तो option जो इसका C है वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा के सवदाश जी है clear है चलिए आते हैं question number 206 की तरफ देखे क्या कह रहा है कि प्रबंध चिंता मड़ी की रचेता का नाम क्या है तो याद रखें दोस्तों प्रबंध चिंता मड़ी के गरहम बद करते हैं तो इसके जो रचेता है मेरुतुंग जी है कौ कौन है प्रबोध पचासा बताइए सर प्रबोध पचासा इस ग्रंद के रचनाकार कौन है question number 207 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर क्या हो जाएगा 207 का करेक्ट एंसर याद रखेंगे दोस्तों प्रबोध पचासा की अगर हम बात करते हैं तो पदमा कर जी है कौन question number 208 फटाफर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर कभी प्रिया के रचनाकार कौन है तो याद रखेंगे केस हो जी है बिल्कुल सभी बात है सर केस हो जी है तो यहाँ पर आप सब्सक्राइब जवाब देते रहेंगे तभी तो पता चलेगा न सर आप यहाँ पर है य question number 209 फटाफर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे तो याद रखेंगे नाभादास अश्ट याम के जो रचेता है नाभादास जी है बिल्कुल सभी जवाब आ रहा है तो option जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा clear है अगले question पर आते हैं तो देख कौन हो जाएंगे 211 फटाफर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे 211 इसका जो करेक्ट एंसर आपका क्या हो जाएगा डल्पित वीजय बिल्कुल सही बात है सर खुमान रासों के जो रचेता है आपके डल्पत वीजय जी है तो option जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा एक मिट्रू कि चले आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखें आप से यहाँ पर क्या कह रहा है कि प्रित्वी जाज रासों के रचेता कौन है जितने रासों थे आपके सारे के सारे यहाँ पर किलियर होगे तो बता रहा है तो बिल्कुल सही चंदर बरदाई तो ऑफशन जो इसका ए है बिल्कुल सही जवाब आ रहा है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखो क्या गहारा है महा कभी भूसर महा कभी भूसर की रचना किसने की है बताए खुशन नमर 213 फटावर सबी लोग जवाब देते हैं किसने की है दोसो तेरा जवाब देखें आपर आना शुरू हो गया है तो याद रखेगा महा कभी भूसर की अगर हम बात करते हैं तो इसकी रचना चृत्र साल दसक ने की है बिल्कुल सही बात है तो ऑप्सन जो इसका डी है जितने लोग जवाब देरें डी वो लोग यहा करेक्ट हो जाएगा आते हैं दोस्तो कोईसर रंबर 215 की तरफ देखें क्या कह रहा है ऐसको के फूल इस निबंद के रचेता कौन है असोग के फूल इस निवंद के रिजएता बताइए कौन है यह तो कई बार आपके सामने आ चुका हो कोईशन तो बिल्कुल साही बात है सर असोग के फूल के अगरम बात करते हैं तो हजारी प्रसाद दिवेदी जिसके रिजएता है तो आफसर नमबर जो इसका ए है वो यहा प्रियोग वाद के कभी थे किस वाद की दोस्तों प्रियोग वाद के तो आपसन नमबर जो इसका भी है वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए आते हैं कोईशन नमबर दोसो सत्तरा पर तो देखें आपसे आपर क्या कह रहा है ध्यांस देखिएगा कि चांद का मूह तेड़ा है इसकी राचेता कौन है वो तेडहा है इसके राचेता कौन है आपका 277 फड़ापर सभी लोग जवाब देखेंगा सर याद रहेंगे दूस्तों 207 का जो करेक्ट हैं सर आपका क्या हो जाएगा जाजा क्या है सर नागार ज्यून है धरम भारती है और यह यहांपर क्या कहते हैं कि अनामिका काव जोbard किसकि द्वरी रचित है 218 मिकसि कि- 팔. बी यहांपर कारेक्ट हो जाएगा कोशन हम वह दोसों यहांपर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आते हैं कौशन 119____ you देखिए क्या कह रहा है कि प्रेम वाटिका नामक गरंत के रचेता कौन है प्रेम वाटिका नामक गरंत के रचेता कौन है फड़ा पर सभी लोग जवाब देती होई चलेंगे बहुत यह अच्छा कोशन है प्रेम वाटिका कई बार आपके सामने यह कोशन आ चुका होगा तो है इसकी लेखी का बताईए कौन है 220 फटा पर सभी लोग जब देती हुए चलेंगे जब आप देखिए आपर आना शुरू हो गया तो 220 की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों इसका जो करेक्ट है तो आपका नासीरा सर्मा क्या हो जाएगा तो आपका नासीरा सर्मा तो आपक बादल राग है इसके रचैता कौन है कोईशन नमर दोस्ते की सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे तो याद रखेंगे दोस्तों बादल राग अगर इसकी बात करते हैं तो इसके रचैता सूर्यकान त्रिपाठी निराला जी है तो ऑप्सन जो इसका सी है वो यहाँ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है चलिए 222 नमबर कोईशन देखिए क्या कह रहा है असाड का एक दोस्तों अगर 222 की बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट क्या हो जाएगा सर मोहन राकेश बिल्कुल सही बात है जितने भी जवाब देखिए यहाँ पर ऑप्सन नमबर सी वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट जाएंगे मोहन राकेश जी है प्लियर है चलिए आते हैं अ सफ़ीने ऐ रातरी ना की बात हो रही है तो में ठूफरों भीड जाब believing जवाब दिजिए उनकर ऐसा फोर्षा किविलों क्या का बात करते हैं तो राकेश यहाँ पर बिल्कूल करेक्ट हो जाएगा अगला percentage on country'd का नहीं है जारों में से तो सब्सक्र न कर पर किया रहा है कि ज्यान मारगी साखा के कभियों को किस नामसे पुकारा जाता है ज्यान मारगी साखा के कवियों को किस दाम से पुकारा जाता है माफ कीजिएगा चलिए कोईशन नमर आपका यहाँ पर 226 जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है तो याद रखे है कि उसने कहा था इसके मुख्य पात्र कानां क्या है क्यों से श्तोर के महथा जोम के नाम क्या है है कोईशन आप आपके हैं आप तो याद रखे दोस्तों उसने कहा था इसके मुख्य पात्र लहना सिंग जी है तो इसका सी है वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है अगला कोशन देखो आपसे यहां पर क्या कह रहा है कि इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटिक हिंदु नुवारिये या कथन किस का है इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटिक हिंदु नुवारिये ये कथन जो है किसका है 228 सबी लोग जवाब देते हो चलेंगे तो याद रखे दोस्तों यह जो कथन है यह भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का कथन है तो आपसे जो इसका भी है वह यहां पर बिल्कुल जाता है 239 सबीं जवाब देते हो चलेंगे सर कोशन नमर आपका 230 सबीं जवाब देते हो चलेंगे सर कथिन कावे का जो प्रेथ है यह किस कभी को कहा जाता है 230 देखिए यह आपर एंस और असुराना सुरू हो गया तो याद रखेगा सेना पति को मति राम चिन्तमड़ी को या केसो दाजी को ते हैं पर ऑप्सन जो इसका डी है ये करेक्ट जाएगा केसो दाजी को कहा जाता है कठिन कावे का प्रेथ बहुत ही इंपोर्टन से तो इसको याद कर लिजेगा अगला कोशन देखो क्या कह रहा है कि भई इनमें से कौन भक्तिकाल का कभी नहीं है दोसो सब्सक्राइब दोस्तों अब बहुत है यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझने आगया सर तो यह जो है आपके भग्तिकाल के कभी नहीं है चलिए आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या कह रहा है कोशन नमर्ब दोसो एकत्यस क्या कह रहा है कि अप बहुत का वालमी की किसे कहा जाता है अप बहुत का जो वालमी की है वो बिसिकली किसे कहा जाता है आप सभी को जवाब देते हो चलना है 231 जवाब देखिए आपर आना शुरू हो गया है तो याद रिखिए दोस्तों अप बहुत का वालमी अगर इसक क्या कह रहा है केसो कहीं नजाय का कहिए या प्रसिद्धपद किस कावग कृति से उध्रित है केसो कहीं न जाय का कहिए बहुत बहुत ही इंपोर्टन कोशन है 232 बहुत ही इंपोर्टन है तो याद रखें दोस्तों यह सूर सारा वली से उद्धित है तो ऑप्सन जो इसका भी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ में आ गया ना आते हैं अपर 233 पर देखी क्या कह रहा है गुमक्कर सास कौन है दोस्तों राहुल साथ के त्यायन है तो ऑप्सन जो इसका डी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आते हैं दोस्तों अगले कोशन पर तो देखे क्या कह रहा है कि दूसरी परंपरा की खोज के लेखा कौन है बताईए दूसरी परंपरा की खोज इसके देखा कौन हो जाएंगे फटा-फट कोश्चन अबर 234 का जवाब देजिए सभी लोग थंडी काफी बढ़ गई है कुछ करना पड़ेगा 234 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर तो याद रखिए दूसरी परंपरा की खोज नाम वार सिंग बहुत ही इंपोर्टन है हरी घास पर छरभर इस क्या बोलते हैं सीड़ सभी लोग जवाब दीजिए 235 तो याद रखिए 235 का जो करेक्ट एंसर आपका हो जाएगा अग्ये जी हैं हरी घास पर छरभर इस सीड़ सभी लोग जवाब देखें क्या कह रहा है यह तो सबको पता होगा कि कृष्ण गीत गीता वली नामक का विग्रंद के रचेता कौन है पर फड़ा फड़ सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर्थ बताएगे सर्थ कृष्ण गीता वली जवाब देखिए आपर 236 का आना शुरू हो गया है तो याद रखिए दोस्तों इसका जो करेक्ट एंस हो रहा है बाफ कीजिएगा तो 236 यहाँ पर जवाब देखिए सूर्दास जवाब आ रहा है कुछ तुलसी दास दे रहे हैं तो दोनों में कन्फ्यूज मत हुई है 236 का जो करेक्ट एंस हो रहा है आपका तुलसी दास हो जाएगा कृष्ण गीता वाली है ना तो यहाँ पर सूर्द काने के लेखक कौन है कौरशनBendus 232 सबहे लोग जेवाब देते चलेंगे सर हत्या रमकाने की लेखक कौन है 1- Signal 30 8 अगर हमम हत्या की बात करते हैं दोस्तो इसके जो लेखक है आपके जयनेंदर कुमार दी इसके पहलेशन करुछे ना ने आपको कुमार तो यहाँ पर सब्सक्राइब करते हैं तो इसकी जो रचनाकार है विकारी दाज जी है तो आपसर नमर जिसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कॉशन नमर आपका 249 देखिये क्या गहरा है महाभोज उपन्यास की लेखि का कौन है बताइए सर जल्देली करते हैं थोड़ा सा और बचा हुआ कोशन है तो थोड़ा सा बोरिंग मत बनाएए इसको जल्देली करते हैं 249 के जवाब देखिये जवाब देखिये सर तो याद परड़ा किसकी कृति है सब्त परड़ा जो है किसकी कृति है कोईशन नमबर 240 फटा पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर सब्त परड़ा बहुत इंपॉर्टन है तो याद रखेंगे दूस्तो 240 का जो करेक्ट एंसर आप का महा देवी वर्मा जी हो जाएगा तो बिलकुल सही बहुत इंपॉर्टन तो यहाँ पर उप्सन जो इसका सी है करेक्ट हो जाएगा चले बढ़ते हैं दूस्तो अगले कोशन पर देखें अगला कोशन क्या कह रहा है कि ग्यान बोद जो है किसकी रचना है बताए बहुत हिंपोर्टन तो याद रखेंगे कि मलूक दाजी की रचना है तो option जो इसका B है वो यहाँ पर correct हो जाएगा आते हैं अगले question पर तो देखें क्या कह रहा है सुजान सागर जो है इसके लेखा कौन है सर सुजान सागर के लेखा कौन है 242 वड़ाफर सभी लोग बताईए सर सुजान सागर के लेखा कौन है सुजान सागर की अगर हम बात करते हैं तो इसकी लेखा घना नंद जी है तो इसका ए है वो correct हो जाएगा घना नंद जी है सर बोधा जी नहीं है अगला question क्या कह रहा है आत्म बोध किसकी रशना है बताइए सर आत्म बोध जो है वो किसकी रशना है आत्म बोध किसकी रशना है तो याद रखेए दोस्तों गोरक नाथ जी की रशना है किसकी गोरक नाथ तो ऑप्सन जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला question देखो आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है 244 नमबर question किसकी रशना है चलिए 244 कर रहा है काब रसायन किसकी रशना है पड़ापर 244 का जवाब यह सभी लो तो याद रखेए दोस्तों काब रसायन जो है देव जी की रशना है तो आपसन जो इसक पड़ा फर सभी लोग जवाब दिए जिसका वी बफरिंग कर रहा स्लाइड नहीं आ रहा वो लोग कट करके ओपन कर लेंगे आ जाएगा कोई दिक्कट वाली बात नहीं है रानी की एतिकी की कहानी बिलकुल सही बात है सर यहाँ पर जवाब देखिया आना सुग हो गया है तो इसका करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा सर इंसाल लाखान कई बर मैं आपको ता चुका हूँ तो ऑफसर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है अगला कोईशन देखो आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है नाखून क्यूं बढ़ते हैं इसके निवंदकार बताएगे कौन हो जाएगे कोईशन नंबर 246 सब लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर नाखून क्यों बढ़ते हैं तो याद रखें दोस्तो 246 की बात करते हैं तो इसके जो निवंदकार है हजारी प्रसाद दुवेदी जी है तो ऑफसर जो इसका बी है वो पर सबी लोग जवाब देंगे तो भाई आधुनिक काल जो था उसमें गद्य जाज आए था इसलिए उसको गद्य काभी बूला जाता है तो ऑफसर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ में आ गया सर आते हैं कोशन नंबर 244 पर दो देखे क् की आखें इस सीरसक नाटक के रचेता कौन है तो 248 यहाँ पर जवाब देखे आना शुरू हो गया तो याद रखेगा लक्षमी नरायन मिसरजी है कौन है दोस्तों बहुत इंपॉर्डन है प्रित्वी राज की आखें लक्षमी नरायन मिसरजी की जवारा रचेता है आते ह सब्सक्राइब नरा यहां से देखिए गंगा लहरी किसकी रचना है बताइए गंगा लहरी जो है वो किसकी रचना है कौशन अगला कौशन देखो क्या रहा है कि पुस्तक देवदास यह तो सब सकते हैं इसकी लेखक उपर निया से इसकी लेखक कौन है बताई है बहुत ही अच्छा कोशन है इसका जो जवाब तो सबको पता ही होना चाहिए तो याद रखेंगे दोस्तों 252 का जो करेक्ट एंसर आपका क्या हो जाएगा देखते हैं कितने लोग सही जवाब देने तो सरत चंद्र चटो पाध्या है तो यहाँ पर जो ऑप्सन नंबर इसका बी है करेक्ट हो जाएगा सरत चंद्र चटो पाध्या है और इसी पुस्तक के उपर आपकी तीन मूबी बन चुकी है देवदास की एक दो पहले बनी थी एक आपको सारुक खान वाली पता ही होगी अगला सब्सकार है तो कि मिल चुकित तो यहाँ यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है आते हैं अगले कोशन पर तो देखिए कि कह रहा है कि इन में से ग्यान पूर्ट पूरसकर की विजेता कौन नहीं है बदाएं बचे इसका сегодня तो आप्सन जो इसका सी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आते हैं अगले कोशन पर तो देखें अगला कोशन क्या कह रहा है यहां से देखेगा कि भारतियं दू युग की समय सीमा है वो कितनी से कितनी तक है बताइए बहुत यह अच्छा कोशन है सभी लोग को जवाब देते हो चलना सर भारतें दुयुक की समय सीमा कितनी से कितनी तक है 257 तो याद रखेंगे दोस्तो 1865 से लेकर के 1900 1865 जो इसका ए है करेक्ट हो जाएगा 1865 जो इसका ए है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोसव ठावन देखें क्या कहरा है कि भई या necesita को राजभासा का दरजा मिला हिंदी कु राजभासा का दरजा कम मिला था 2008 फटा աिपया भाक्षो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है चलिए आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखिए क्या कह रहा है बरिया बीती बल गया आस बुरा कमाया हरी जिन छाड़े हाथ थे दिन नेड़ा आया यह बता यह किसकी लाइंस है पढ़के यह बता सकते हैं किनकी लाइंस हो सकते हैं 260 बताइए ऐसी लेंग्वेज में सद्धुकडी लेंग्वेज में या पंच मिल खिश्री जब लेंग्वेज थी कौन लिखता सर अफसर नमबर बिल्कुल सभी बात है सर तो इसका जो करेक्ट हैं सर आपको हो सब्सक्राइब करेक्ट हो जाएंगे समझ में आगया सर तो भाई इसके बाद आपके अच्छा कोशन है क्या हो जाएगा सर याद रखेए दोस्तों सूर्दास के गुरू करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखो क्या कह रहा है हिरा हिरा मन्सूवा के उलेख आता है बहुत ही अच्छा कोशन है 262 नंबर सभी जवाब देते हैं चलेंगे सर हिरामन्सूवा का उलेख आता है किस में आता है सर तो याद रखेए दोस्तों 262 का जो करेक्ट टैंसर आपका हो जाएगा पदमावत तो हिरामन्सूवा जो है इनक इपना रासक सैली में हुई थी यह कर्थन पता यह किसका है पड़ा पर सभी लोग 263 का जवाब देती हुए चलेंगे तर तो याद रिखेंगे दोसो 263 का जो करेक्ट एंसर है आपका हो जाएगा और आचार हजारी प्रसाद दिवे दी तो जितने भी लोग जवाब दे रहे कोशन नमबर 274 पता यह सर बहुत ही इंपॉर्ण कोशन है तो याद रखेंगे दोस्तो नाटक कार सबसे प्रसित नाटक कर वसे कौन रहा है इतना ही इंड मैंने दे दिया तो आप योग बता सकते हो सबसे प्रसित नाटक कर कौन रहा है भारतेंद हरिश्चंद मिल्कुल स हो जाएगी फड़ा फर सभी लोग जवाब दिए तो याद रखेंगे दोस्तो 265 का जो करेक्ट एंसर है आपका यहां पर क्या हो जाएगा आकास दीप यहां पर जो आकास दीप है यह महादिवी बरमादीनी रचा है तो इसका भी इतने लोग जवाब दे रहे हो लोग यह बात करते हैं तो इसकी जो रचनाकार है मैथली सर्द गुपत जी है बिल्कुल सही बात है जितने वी लोग जवाब दे रहे हैं आपका यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगे अगला कोशन देखो कह रहा है हिंदी का पहला पत्र कौन सा है यह तो सबको पता होगा बहु बात करते हैं तो इसकी रचनाकार कौन है नाभादास जी है तो आफसर नमबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ में आ गया चलिए आते हैं अगले कोशन पर तो देखे क्या कह रहा है गोस्वामी तुलसी दाश जी का निधन वारांटसी के क किस घाट पर हुआ था बताए सर गोस्वामी तुलसी दाश जी का जो निधन है वह वारांटसी के किस घाट पर हुआ था कोशन नमबर 279 फड़ा पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे तो याद रखेगा असी घाट पर कौन सा वारांटसी का जो असी घाट था यही कोशन नमबर 270 सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे इसका तो याद रखेगा सर मैं त्रेई पुसपाजी बहुत ही इंपॉर्टन है सर मैं त्रेई पुसपाजी ने लिखा है गुडिया भीतर गुडिया क्लियर है अगला कोशन यहाँ पर क्या कह रहा है कि सव आजान एक सुजान की रशनाकार का नाम बताए क्या है सव आजान एक सुजान इस रशनाकार का नाम बताए क्या है 271 फटाफर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर बहुत ही अच्छा बहुत ही इंपॉर्टन कोशन है तो याद रखेए दोस्तों 271 का जो करेक्ट एंसर आपका क बिल्कुल सही बात है 271 की अगर हम बात करते हैं तो बाल मुकुन गुपता यानि की ऑफशन जो इसका सी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा बाल मुकुन गुपता जी है सो आजान एक सुजान की रशनाकार अगला कोशन देखो क्या कह रहा है भार तेंदु यूग में निकलने वाली पत्रचय का यूग में कौन सी है भारति यूग में निकलने वाली पत्रिका यूग मों देखो जवां देते हैं चलेंगे नंशाओ चलेंगे साँ इसका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा वाने रहा है सूर सागर किस भासा की रशना है पताइए अगला कुशन देखो आपसे यहां पर क्या कह रहा है वीरो जैसा हो वसंत यह कविता बताइए किस ने लिखें यहां पर आना शुरू हो गया है तो याद रखेगा दो ही आपसन है तो याद रखेगा सुबद्र कुमार चुहान इन्होंने और जो इसका बी हो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कुशन देखो क्या कह रहा है निमलिखित में से कौन सा रासो अलहाखंड के न बात है तो यहां पर जो भी जूब दे रहें है सी आप्सन्हों वों यहां पर दिल्कुल करेक्ट हो जाएग लेर्एगे अगला कुशन देखो क्या रहा है निमलिखित में से किस देस QUESTION में हिंदी भासा का प्रियोग लिखने वाब बोलने में किया जाता है तो किया जाता है चलिए बिल्कुल सभी बात असर मौरिसस में मौरिसस में हिंदी भासा का जो प्रियोग है लिखने में और बोलने में किया जाता है क्लियर है